नमाज की शरायत कितनी है? पहले इसको शरायत कम समगे शरायत का मतलब क्या? किसी भी चीज़ की कोई शर्त होती है जैसे आपने मुझे वैयान के लिए उला है आपने कहा के मुशा भई नेक्स जुमा को आई है मैंने का ठीक है मैं आउगा लेकिन मैं तीन बेश तक आउगा आपको कम से कम कोने एक तो क्यों यहां आना पड़ेगा तब तो टाइम पर सब कुछ होगा वरना नहीं होगा मैं कहुंगा कि मैं आउगा जरूर लेकिन मैं न वो त्धियार ये अमामा बेंड के आना जूबा पेंड के आना और यह जमता है अपने कुप मैं शर्ट परमे आउगा आपके बार नमाद पढ़ लेजिए बयान के लिए मंसक्त नहीं थिए करेगी कि जब किसी काम के लिए आदमी जाता है तो पहले उसकी शर्ट पूरी करनी होगी जैसे कर एक्जामपल दूशार इससे आपको बात समझ में आ जाएगी एक बच्चा कॉलेज में अटमिशन लेना चाहता है तो उसकी कुछ शरायत है पहले तो यह है कि वह ससी पास हो फिर उस सब्सक्राप फीज भर सके और चौथा वो टाइम अटमिशन का अभी यह टाम पे अटमिशन लें जाये तो होगा यह एटमिशन स्कुर्ड करनी होगी आपको प्रवाइट करनी होगी आपको बढ़नी होगी, meritless में आपका नाम आना चाहिए और वो admission का time होना चाहिए यह सब कोई conditions होने के बाद में आपका admission हो गया अब admission होने के बाद में, दो-तीन मेने के बाद में college ने उस तमाम mark sheets को check करवाया university भेज कर या board में भेज कर और उसमें से एक बच्चे का जो mark sheet निकला तो क्या उसकी नमाज होगी, क्या उसका admission continue रहेगा जवाप दीजी, उसका admission रहेगा या cancel कर दिया जाएगा immediately cancel होगा, immediately उसको college से निकाल देंगी कि अब तुम college में नहीं रह सकते क्योंकि तुमारी एक precondition जो थी वो फुल्फिल नहीं होई, मुझे उम्मीद है कि आपको यह मिसाल समझे होगी ऐसे ही नमाज पुरी करने से पहले कुछ preconditions होती है नमाज पढ़ने से पहले, उनको फुल्फिल करोगे तो नमाज में अटमिशन होगा और उनको फुल्फिल नहीं करोगे तो नमाज में अटमिशन ही हो बेना फुल्फिल कि आप अपने अद्बार से तो नमाज के अंदर जा चुके है लेकिन वो कंडिशन में कहीं भी कड़बड हो जाएगी आप आप आपको उसकी खबर नहीं होगी तो वो प्री कंडिशन क्या है वो छे हैं कितनी है बोलो कितनी कंडिशन से छे नमबर एक है तहारत क्या है बलते हैं तहारत खाना का है तहारत पहली कंडिशन क्या है तहारत दूसरी कंडिशन है सत्रे औरत तिसरी कंडिशन है इस्तिक्बाल एकिबलाब चौती कंडिशन है नीयन पाच्वी कंडिशन है वक्त और छटी कंडिशन है तद्बीर तह्रीमा ये छे शरायत थे ठीक है मैं जो बोल रहा है उसका आप यार रखने की कोशिश करें एक दम से एक ही दिन में पॉफेक्ट नहीं हो जाएंगे लेकिन धीरे धीरे होंगे इच्छा अब पहली शर्त को समझें पहली शर्त है तहारत तहारत यानी पाकी हासिल करना तहारत यानी तहारत खाना नहीं है तहारत खाना भी पाकी हासिल करने के लिए तहारत यानी क्या पाकी हासिल करना बोलिए पाकिया असिल करना यह बोलना भी चीख हुआ वर्मना जबान से निकलेगा नहीं यह किसी को समझाने जाओ के तो वर्ड जबान पे नहीं आएंगे दिनमाग में तो आएंगे लेकिन जबान से नहीं अदा होगे इसलिए भी तो एदा करना यह है बभी ताहारत, बुला ठाहारत जिसको मतलब एपाकिया असर रीजाद है अब किस चीज की पाकिया हसिर करना जब आप नमाज पढ़ने का इरादा करें तो तीन चीज़ों का पाक होना जरूरी है एक तो जिस जगे पे आप नमास पढ़ रहें तो जगे का पाक होना जरूरी है दूसरा आपका खुद का पाक होना जरूरी है यानि जिसन का पाक होना और तीसरा आपके कपड़ों का पाक होना जरूरी है जब कपड़ा पिंगे आप नमास पढ़ रहें ये तीनों का पाको नज़र हो अब जमीन तो अमुमन पाकी होती है उसको पता चल जाता है देखकर कहीं पर अगर जानवर की लीद पड़ी है जानवर का गोवर उगरा पड़ा है तो साइट सी बात है कि वो जगे नमास पढ़ने के लाएड नहीं है लेकिं उमोमन आम तोर पे जो जमीन होती उसके हम कपड़ा उगरा बिचा के इसी लिए नमाज पढ़ते हैं ताकि अगर कोई गंदगी उगरा हो तो उससे हमारा कॉंटाक्ट ना हो तो जमीन की पाकी का इतना कोई बड़ा मसला भी होता कई नापा की नज़र आया त तो पानी अगरा मार के हम उसको पाक कर सकते हैं उसका इतमाम हम करते ही हैं उमोमन हम घर में नमाज पढ़ते हैं मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं या कभी सफर में हैं उसको प्लाटफॉर्म पे नमाज पढ़ते हैं या एरपोर्ट पे नमाज पढ़ते हैं तो और दिसरा है कपड़ों का पाक करना होता है तो इसमें हमको पहले ये समझना होगा कि हम नापाक कब होते हैं हम नापाक कब होते हैं और नापाक कहते हैं किसको हैं ये भी आप समझ लीजी नापाक कहते हैं किसको हैं नापा कुछ शक्स को कहते है जिस पर गुसल फर्ज हो, गुसल के बगेर कोई चारा ही ना हो, कोई उप्ष tobacco कोई आपOP्शन ना हो, गुसल ही करना होगा जब गुसल फर्ज हो जाता है तो ऐसा शक्स नापाक कहलाता है अब गुसल फर्ज कब होता है तो मर्द के लिए तीन चीजी ऐसी है जिसे गुसल फर्ज होता है देखो यहाँ पर कोई गंदी बात करना मकसद नहीं है यह मसाइल सिखाना में उसलिए आपके सामने आर्स करने जा रहा हूं आप यह मैं समझना है या मुसा अब बहुत वल्गर बातें करके यापट चले गए मैंसे कोई वल्गर बात नहीं करा यह हमारा दीन है जब को सब कुछ सिखाते है समझे हम पो कही हो जाके कुछ सीखने की जहूरत नहीं है हर चीज का हर चीज का कायडेंस हमारे दीन में मौजूद है इसलिन में नापाक कब हता है कि किसे हमाले लोग क्या सुचते है पढ़ भेरे ट्रेन में सब्सक्रचा रात след मिर्साथ थे मैं उसे बावी चली नमाज पढ़ते हैं का ने ने मैं वो टॉलेट में गया था ना दो थोड़ा चीटा उड़ गया इसले मैं नमाज नहीं पढ़ूँगा मैंने का आप वापस जाईए और चाह चीटा उड़ा है वाँ पे पानी बहाई नमाज पढ़ लीजिए नमाज के लिए बहाने क्यों कर रहे हैं बहाने क्यों कर रहे हैं चीटा कौन सा उड़ा था कितना उड़ा था ये पुरे मसाईले इसको सीखिए नमाज को कजा मत कीजिए बलके अदा करने की कोशिश कीजिए पता नहीं कब मौत का वक सामने आ जाएगा और ये कजा नमाजों का बोज लेकर अगर हम दुनिया से जाएंगे तो रब की बारगा में क्या मूद इखाएंगे इस पत्वरासम को वहर करना चाहिए तो मर्द नापाक कब होता है तीन सुड़तों में मर्द नापाक होता है नमबर एक मिया बीवी के जायस तालू का इसमें नापाक हो जाते है नमबर दो रात में सोया था और नापाक हो गया अहतलाम हो गया जिसको नाइट फॉल करते हैं इससे नापाक हो जाते है कोई ख्याल जहन में गंदा ख्याल ऐसा आया जिसके विए से उस गंदे ख्याल के साथ मनी काणिया और और फ़िवजन के जा, गंदाँ कोई बोज उठाया । और उसमें ऐसा हुआ कि मनी खारज हो गई तो ये उस ख्याल से खारज नहीं हुई है ये कमजोरी के जिए से घारज तो इससे आप नापाक नहीं होगें हा लेकिन जहां पर वो चीज लगी है उसको साफ करना पड़ेगा उसको साफ जरूर करना पड़े गुसल का मतलब यह होता है कि आदमी पूरे बदन पे पानी बहा है खुली करे नाग के नरम इसे में पानी लगा कर उसको साफ करे और पूरे बदन पे पानी बहाना यह फर्ज होता है बाल की नोप के बराबर भी कोई हिस्सा सुखा नहीं रहना चाहिए ये तीन चीज़ गुसले में करनी होती है जिसम का कोई भी हिस्सा बाल की नोप के बराबर भी सुखा नहीं रहना चाहिए कुली करना, नाक की नरम हटी तक पाणी डालके नाक साफ करना और पूरे बंदन पे पानी बाना तो जब आदमी नापाक होता है तो ये तीन चीज़ करनी होती है तो तीन ही चीज़ से नापाक होता है समझ में आरी मेरी बात आपको समझ में आरी नहीं समझ में आरी तो पूछी है कन्फिजन हो रहा है तो पूछी है लेकिन यहां से ऐसे कन्फ्यूज होकर मच जाई है समझे, ये तीन चीज़ों से मर्द नापाक होता है एक मियां फीवी के तालुक का दूसरा राफ में सोया था नाइट फॉल हो गया तीसरा किसी गंदे ख्याल से अगर मनी खारीज होगे तो नापाक होगे औरतों के लिए दो चीज़े और है एक जो उनको हर महीने की जो नापाक ही होती हो और दूसरा जब बच्चे की पैदाईश होती है रो नापाक ही होती है तो वो ये पांच चीज़े औरतों के लिए लेकिन मर्द के लिए तीन चीज़े अब मुझे बताओ के हम कितनी-कितनी चीजों पहले से नापाख हो जाती थि नास्ते से जा रहे गोवल पहल पढ़ गया अरे मैं तो नापाख हो गया नंगा बच्चा सामने से गुजर गया uing मैं तो नापाख हो गया कि उसके बाद गटर का किछड और गया बाइक पे जा रहे थे कई से किचर उड़के अरे मैं तो नापाक होगे, ऐसे कई मरतबह पाक आद्मी अपने आपको नापाक समझ के नमाज छोड़ता रहता है, इसको समझिए, कि आप ऐसी छोटी छोटी बातों से नापाक नहीं होते हैं, बलके मैयत को जो नहलाते हैं, वो बताएगा, इस चीज़ को भी अपने मंद से निकाल लिए, कि मैयत को गुसल देने वाला नापाक नहीं होता, हाँ उसके लिए गुसल करना मुस्तहब जरूर है, इसको सवाब मिलेगा अगर गुसल करेगा तो, लेकि वो फैसला उसको लेना है, आपको नहीं लेना है, खु यह सही होगा, तो नमास सही हो, इसको समझे एची तरह से, गुसल का तरीका क्या है, गुसल का तरीका यह है, कि जब आप गुसल करने जाएं, तो पहले जिस पानी से आप गुसल कर रहे हैं, उस पानी का गुसल के लाएक होना, माय मुस्तामल ना होना, अब माय मुस्तामल क पानी से आप नहाने जा रहे हैं उस पानी में कोई बे वजू या बे गुस्ल शक्स ने हाथ वगरा ना डाला हूँ और अगर किसी ने डाल दिया पहली चीज़ तो आजकर हमारी घरों में टाकियां अगर होती हैं अगर डारे काफ उसे पानी लेकर शावर से दा रहे हैं तो पानी अभी गुस्ल या वजू के लायक नहीं रहा है इसका ख्याल मस्जिद के इंतिजामिया वालों को भी रखना चाहिए जब हम बड़े बड़े ड्रम बहारत देते हैं अब कोई भी आ रहा है उसमें हाट टाल रहा है पानी निकाल रहा है पान निकाल के लेके जा रहा ह अब किसी भी बेवजू शख्स का हाथ उसके अंदर चला गया तो पानी इस्तमाल के लायक नहीं रहा है उसको फेगना नहीं है बलके उस पानी के अंदर अच्छा पानी मिलाकर उसको ओरफ्लो कर लेना है एक मरतब आपने उसको ओरफ्लो कर लिए अब वो पानी वजू के लायक हो गया उसको फेगना नहीं वो पानी नापाक नहीं हुआ है उसको आप नापाक मन समझेए बलके उसमे अच्छा पानी मिलाकर उसको ओरफ्लो कर लीजिए और जो मस्जिद वाले बाहर ट्रम वगरा रख देते हैं उनको ये करना चाहिए कि उनका कोई जिम्बेदार शक्स महा खड़े रहे जो बावजूर है और वो पानी निकाल निकाल के लोगों को दे दे ताकि सबका वजू सही हो जब वजू सही होगा तो रहा सही हो बाख दूरू का तरीका समझ लीजिए चुके वक्त हो गया है बुसल का सिंपल सा तरीका यह जब आप गुसल करने ज अगर वजू की शर्त में यह नहीं है कि पुरे कपड़े बदर पे होने चाहिए आप बिलकुल वजू कर सकते हैं उससे पहले आप यह कर लें कि अपनी शर्मणा को आप दोलें फिर आप वजू कर लें वजू करने के बाद में दो फराइस में आपका हमल हो जाएगा एक पुछ गोश्ट का टुकड़ा या पान का कुछ टुकड़ा वगरा फसाया तो उसको आप साफ कर लीजे इसलिए कभी भी खाना काने के बाद खिलाल ये कर लेना तुट्पी कोती है उससे दातों को साफ करना ये भी मेरे आपका की सुनने ये आपको कर लेना चाहिए आए भाई में गुस्त करने वे कुछी शर्ण कर ने खी उंदर रहे गई तो फिर बराबर नहीं हो और फिर बाद में फिक्रोंने लगी कि मेरी नमाज का क्या है प्रिके मेरे आखा इशालत फर्माते है रोजे मैशे साथ साथ si साल की नमाझे पढ़ने वाले कुछ नमाजि जैसे आप पानी डाले, मस्मून तरीका ओलबानी के बताया कि आप क्या करेंQue पहले wird गशल करने से पहले पने हाथों को भी धोले ताकि के आप कही हाथ उसमें जाकर पानी माहँ ऐसा मलना हो जाए या आप कर ले उसके базा पानी क…… साथ तो पहले पानी लेकर सीठों पर डाले घर पीशिए बदन के वह पर पर पनी नहीं पहुंचा माँ पनी पहुंचाी एह से सीठों पानी नहीं present यह जो जांगों का हिस्साइभ यह पानी इनी पहुशता है फिर पेल के नीशे कू नेएडियों का हिस्साइभ यहां पानी निप Clement कि अपूंचता है। मैं इसी हिसों को identify कीजिये और वहां पर पानी पहुंचाओे इस तरह से आपका गुस्ल क्या होगा? मुकमल होगा. जब गुस्ल मुकमल हो गया तो वापस से वजू करने की हाज़त नहीं है. जब तक आपका वजू बूपता नहीं है. अभिसुल कोद्रा कुछ हो गए अगर तो इसका तरीका यह है कि आपकी निगाहें जो होगी वह सामने की तरफ होगी आप नियत क्या करते हैं, नियत की मैंने, दोरकातमास फर्स, वक्त जुम्मा, मूँ मेरा कावे की तरफ, तो मूँ मेरा कावे की तरफ, तो अपने मूँ को कावे की तरफ कीजिए किबले की तरफ, इसे अगर आप रखके करेंगे नियत, ठीके नियत तो हो जाएगी, देख ए वैसे अगर आप नमास पढ़ लोगे न फराइसक आपने खिल किया वाजीबात का खिल किया नमास रो जाये लेकिन सुन्तों और मुस्तेबात का खिल आप बरो गे तो सवाब के साथ होगी इसको समझे तो इन तरीके को सीखिये तो पहले तो आपका चेहरा किबले की तरफ हो उसके बाद आप नियत आपने कर ली, फिर उसके बाद आप हातों को इस तरह से उठाएंगे, हातों को ऐसे सीधे रखेंगे, उंगलिया ना फैली हो, ना बिल्कुल से मिली हुई हो, वैकि अपनी नॉर्मल हालत पे हो, और फिर इस तरह से यंगोठों को कानों की लॉपर अब हात को कैसे बादेंगे, ये चोटी उंगली, ये अंगोठा, इससे कलाई को हम, उल्टे हात की कलाई को हम पकड़ लेंगे, भारवाले भी देख सकते हैं इस तरह से हम, सीधे हात की छोटी उंगली और अंगोठे से, उल्टे हात की कलाई को थाम कर, नाफ की नीचे हात को बांदेंगे इसको समझिए नाफ के नीचे हम हाथों को बांदेंगे क्योंकि हम हनफी हैं जो शवाफे हैं वो नाफ के उपर हाथों को बांदेंगे उनके मसाइल अलगे लेकिन हम हनफी हजलाते हैं तो इस तरह से हम हाथों को बांदेंगे आज मैंने से इतना ही मसला नमा अप्लों झाले हैं